नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे चैनल पर। मेरा घर था बहुत बड़ा, मेरा घर था बहुत बड़ा, घर में कमरे भी थे ढेर, घर के एक कमरे में रखी थी भैंस भी। दादी सानी पानी करती, दादा काटते थे दूध, भैंस का कटरा भी जन्माते, दाई भी हो जाते थे दादा, दाई भी हो जाते थे दादा, ताकि मिले हम बच्चों को, ताकि मिले हम बच्चों को ढेर सा दूध, दही, घी और छाछ। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि ये कविता जो है मैंने समर्पित की है एक laghukavita संग्रह को। इसका नाम है बाप का होटल और इसके रचयिता हैं दलबीर फूल। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो आज मैं इस पुस्तक के बारे में आपसे चर्चा करूंगी। हार्ड बाउंड में 2024 में प्रकाशित हुई है। आनंद कला मंच प्रकाशन भिवानी से आई है। मूल्य तीन सौ रुपये, पृष्ठ एक सौ बारह। और परिचय देना चाहूँगी दलबीर फूल जी का। सबसे पहले तो एक संयोग कहिए कि इनका जन्म दिन आठ जून उन्नीस सौ उनहत्तर है, जो मेरा भी है। एक बहुत ही अच्छा सुखद सहयोग मुझे लगा। और ये लोक कवि हैं, रेडियो गायक हैं, लिसान जिला रेवाड़ी हरियाणा में जन्मे, वहीं रहते हैं। डेढ़ दर्जन पुस्तकें आ चुकी हैं। हरियाणवी बोली में ये लिखा गया है laghukavita संग्रह। मैं बता देती हूँ आपको, इन्होंने खूब पुस्तकें निकाली हैं हरियाणवी बोली में, संपादन भी किया है, रेडियो पर गायक के रूप में भी आए हैं और काफ़ी सारे इनको सम्मान मिल चुके हैं। और इनके माता पिता को इन्होंने समर्पित किए है यह पुस्तक। पिता श्री फूल सिंह, माता श्रीमती भतेरी देवी को यह पुस्तक इन्होंने समर्पित की है। मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगी इनके ये चित्र, आप देख सकते हैं। तो इसके बारे में इन्होंने एक laghukavita भी लिखी है। कहते हैं कि पहले गुरु माँ बाप महारे, पहले तुम्हें प्रणाम करूं, जन्म दिया ये जग दिखलाया, पढ़ा लिखा सब ज्ञान दिया, मात पिता ने बड़ी मेहर करी, मुझे ऐसा दिया ज्ञान सिखा, कुछ उसी ज्ञान के अंश लिखूं उनको तुम स्वीकार लियो, करूं समर्पण पुस्तक को मैं आज तुम्हारे चरणों में। और प्रकाशकीय लिखा है सुनीता आनंद जी ने, देखते हैं वो क्या कहती हैं। उन्होंने लिखा है इस पुस्तक के बारे में कि अनंत कला मंच प्रकाशन भिवानी के लिए अति हर्ष एवं गर्व का विषय है कि ग्राम लिसान जिला रेवाड़ी हरियाणा निवासी लोक कवि एवं रेडियो सिंगर दलबीर फूल की प्रस्तुत कृति बाप का होटल का प्रकाशन आनंद कला मंच भिवानी की प्रकाशन योजना तीस दिन तीस laghukavita संग्रह के तहत हुआ। इस प्रकाशन से प्रकाशित इनकी यह प्रथम कृति है तथा laghukavita विधा की भी यह इनकी प्रथम कृति है। उसके बाद उसके बाद भूमिका लिखी है श्री डॉक्टर हैं त्रिलोक चंद फतेहपुरी, अटेली, हरियाणा। वे लिखते हैं कि कवि अब एक नया नायाब गुलदस्ता बाप का होटल लेकर उपस्थित है। इन लघु कविताओं में गिने चुने सार्थक शब्दों द्वारा कवि दलबीर फूल ने विभिन्न विषयों को एक नए अंदाज में प्रस्तुत किया। छोटी छोटी लघु कविताओं में देशभक्ति, राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रीय एकता की भावना के साथ साथ नए जोश, उत्साह और प्रेरणा का भाव निहित है। उसके बाद देखते हैं डॉक्टर सत्यवीर सिंह निराला, अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार, संगीतकार, गीतकार, गायक, समाजसेवी, गांव निगाना, जिला रोहतक। उन्होंने लिखा है कि परिपक्वता व प्रखरता के धनी हैं ये, और उन्होंने लिखा है एक विख्यात कवि होने के साथ साथ रेडियो गायक, संगीतकार हैं। ये अनेक पुस्तकें लिख चुके हैं और इन्होंने लिखा है कि इनके काव्य में परिपक्वता व प्रखरता स्पष्ट झलक रही है। और देखते हैं उसके बाद सत्यवान सत्य, उन्होंने क्या लिखा है। ये गांव मुबारकपुर, जिला झज्जर, हरियाणा निवासी हैं। उन्होंने लिखा है कि मर्म को भेदता सृजन, मुक्त छंद। मुझे उनकी हर रचना यथार्थ से गुजरती महसूस हुई। मेरी नज़रों से गुजरती यह पहली पुस्तक है जिसकी शुरुआत कवि ने गणेश वंदना से की है। उसके बाद माँ सरस्वती को याद करते हुए गुरु वंदना एवं ग्राम देवता की स्तुति से शुरू ये पुस्तक अनेक व्यंग भी अपने में समेटे है। तो दोस्तों ये तो थी भूमिकाएं, और अब मैं समीक्षा की बात करती हूँ। तो मुक्त छंद में दस दस पंक्तियों में सुसज्जित पचासी लघु कविताएं इसमें शामिल हैं। समसामयिक विषय लिए हैं, हरियाणवी बोली है, हरियाणा के गांव की परंपराओं के विषय उठाए हैं और युवा पीढ़ी जो कुछ उच्च श्रृंखल हो रही है उनको भी इन्होंने खूब उकेरा है। इसमें वृद्धाश्रमों में भेजने वाली औलाद को भी लताड़ा है। गांव की विशेषताएं बताई हैं। बुलडोजर चलने चाहिए अपराधियों के घर पर, ऐसा इन्होंने कहा, सही कहा इन्होंने। फास्ट फूड ना खाने का संदेश दिया है। सत्य डगर पर चलिए, देर ना कीजिए आदि कविताएं रची हैं। अमात्रिक छंद, अधर छंद, अनुप्रास अलंकार, तालाव छंद युक्त लघु कविताएं भी इन्होंने रची हैं। भावना सिक्त कविताएं हैं ये। पहेलियां बुझाई हैं इन्होंने बच्चों के लिए, यानी पहेलियों को भी इन्होंने इसमें कविताओं में के रूप में ढाला है। भैंस, बकरी, गाय, बिल्ली, कुत्ता, मुर्गा, कौआ, तोता, कोयल, ये पशु और पक्षियों की विशेषताओं के रूप में कविताएं रची हैं। दोस्तों इसका कारण यही है क्योंकि ये प्रकृति के नज़दीक रहते हैं। ये गांव में आपने देखा होगा जो वातावरण है कितना अब शुद्ध, कितना प्राकृतिक होता है, इसीलिए इन्होंने ये विषय लिए हैं। इसके अतिरिक्त इन्होंने पक्षियों की विशेषताएं, सब्जियों, फलों की विशेषताएं बताई हैं। फल सब्जियां खानी चाहिए ये जब बताया है। और जवान किसान, मजदूर, नेता, अध्यापक, ये भी विषय लिए हैं इनकी लघु कथाओं, लघु कविताओं के इन्होंने लिए हैं। आम जन को ध्यान में रखते हुए सरल हरियाणवी बोली में इन्होंने कविताएं रची हैं।
तो मित्रों, अब मैं आप लोगों के लिए कुछ कविताओं का पाठ करना चाहूँगी, तो आप खुद ही सुनिए और देखिए कि इन्होंने क्या रचा है। सबसे पहले गणेश वंदना। गौरा सुत शिव के लाला, पहला तने मनाऊं सू, तम को हर कर देव मेरे, बुद्धि मैं प्रकाश करो, चाले कलम बिना रुकावट, मैं बिनती बारंबार करूं, गजानन करो मेहर थोड़ी सी, लघु काव्य लेख लिखूं, शुद्ध शब्द लिखे लेखनी, सिर पे मेरे हाथ धरो, सिर पे मेरे हाथ धरो। तो एक और लिखी है इन्होंने, मेरा गांव लिसान। इसके बारे में देखिए कितना अच्छा लिखा है कि दक्षिण हरियाणा के अंदर एक सुंदर मेरा गांव बसा है, जिला रेवाड़ी डहीशा डहीना, पता ठिकाना खास लिखा है। छत्तीस जाति इसी गांव में अपना कार व्यवहार करें, बड़े प्यार ते रहना सहना, नहीं किसी का मान घटाए, कवियों की धरती बतलाई, लेख पुराने खास मिले, लेख पुराने खास मिले। और बुलडोजर घर देखिएगा कि हर शहर में एक अस्पताल, एक स्कूल, एक बैंक, एक पुलिस घर के साथ साथ एक बुलडोजर घर भी होना चाहिए, ताकि कोई दंगा फसाद ना करे। बहुत अच्छा। एक और देखिए, तीर्थ यात्रा। ईब के बार तीर्थ यात्रा पे कीद चलोगे, कीद चालोगे, राजू ना दिख रहा, चलो उसके घर चाला। घर पे जब जाके देखा तो वो सब समझ गए, राजू अपने बाबा को रगड़ रगड़ नुवारिया था। राजू अपने बाबा को रगड़ रगड़ नुहारिया था। या देख सभी बोले, असली तीर्थ यात्रा याएस है, असली तीर्थ यात्रा याएस है। सच में दोस्तों, माँ बाप ही तो हमारे भगवान हैं, उनकी सेवा कर लो, आपकी वही तीर्थ है। एक देखिए कितनी गर्मी हो रही है, इसके लिए इन्होंने लिखा हाथ के पंखे। सगाई करण आए मेहमाना के खातर पंखा कूलर एसी ल्या के कमरे में लगवाए, पर मेहमानों के आवते ही बिजली चली गई। काम आवे काम आए बस वो मारे पुराने खजूर वाले हाथ के पंखे, हाथ के पंखे। बहुत याद आती है दोस्तों पुराने समय की, जब हम हाथ के पंखे झलते थे या इसी कॉपी किताब से ऐसे कर लेते थे। एक बड़ी भावना प्रधान laghukavita सुनिए। बस अड्डा के कितने रुपए लोगे? रिक्शा वाले ने कहा बीस रुपए। बस अड्डा के कितने रुपए लोगे? रिक्शा वाले ने कहा कहा बीस रुपए। ज़्यादा ले रहे सो? ना जी ना बाबूजी, आज बीस रुपए का एक किलो आटा भी ना मिलता। बहुत सही कहा। हम लोग इन लोगों के साथ कितने मोल भाव करते हैं, जबकि बड़े मॉल में हम लोगों की जुबान तक नहीं हिलती कि हम कहें भैया दस बीस रुपए कम कर लो, नहीं।
एक और देखिए, मेहमान नवाजी लोग कैसे करते हैं गांव में भी, कि बूढ़ी माँ के द्वारा घर आए राहगीर की सेवा भाव देख बहू कहण लागी, यो राहगीर मारा के लागे सै, पड़ोसी हमने के बोलेंगे? तो बूढ़ी अम्मा बोली, पड़ोसी बोले या ना बोले, एक दिन मारा ये चूल्हा जरूर बोलेगा, मारा ये चूल्हा जरूर बोलेगा। बहुत बड़ी गहरी बात कही है इसमें। अब मैं शीर्षक laghukavita पढ़ना चाहूँगी, बाप का होटल। देखिए इसके अंदर भी एक कटाक्ष है, एक व्यंग देखिए कि खून पसीने और मेहनत की कमाई ते कमाया पैसों को जिब निकर्मी औलाद अपने ऐश आराम में उड़ावते देख पड़ोस का ताऊ बोलिया, बेटा कमावेगा जिब बेरा पाटेगा, ईब तो यो तेरा बाप का होटल सै। बहुत सही बोला कि बेटा कमावेगा जिब बेरा पाटेगा। सच में बेरा तो तभी पाटता है जब व्यक्ति खुद बाप बनता है। बहुत अच्छा व्यंग। और अब मैं आखिरी पढ़ना चाहूँगी, एक लघु काव्य के बारे में ही इन्होंने परिभाषा लिखी है कि ये बिना छंद की लिखी कविता छंद मुक्त से इनका नाम, पिचासी कविताओं के भीतर जीवन के हर पहलू छुए, भाव भरे इन कविताओं में तुकांत का कोई कामना, शीर्षक के अनुरूप सभी लिखी लाइन ये पूरी दस, पाठक वृंत विनती याए इस पर कुछ विचार लिखो, इस पर कुछ विचार लिखो। तो दोस्तों अवश्य इनकी पुस्तक पढ़ें और समीक्षा करके इनके पास भेजें कि आपकी क्या राय है इस पुस्तक के बारे में। तो एक बार फिर से मैं गुजारिश कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत करें, क्योंकि ये चैनल आप ही लोगों के लिए। चैनल को लाइक करके आप बेल आइकन दबाएं और कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल के साथ अधिक से अधिक जुड़ें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ। शुक्रिया।